जय श्री कृष्णा दोस्तों, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दोस्तों, आज तिलकुट चौथ है, संकष्टी चौथ, जिसे बहुत ही लोग, अधिकतर लोग इस दिन व्रत करते हैं और तिलकुट का भगवान श्री गणेश को भोग लगाते हैं। आज मैं आपको एक छोटा सा उपाय बताने जा रही हूँ जिससे आपको धन लाभ का विशेष योग बनने वाला है। साथ ही आप यह उपाय कर लेते हैं, ये कार्य कर लेते हैं, तो आपकी यदि कोई कार्य में रुकावट आ रही है उसमें आपको अवश्य सफलता मिलेगी। शुरू से लेकर अंत तक इस वीडियो को अवश्य देखें और अच्छा लगे तो लाइक अवश्य करें। दोस्तों, अखंडित सुपारी देवता का प्रतीक होती है। हिंदू धर्म में जहां लक्ष्मी के को धन की देवी माना जाता है, वहीं कुबेर को धन का रक्षक। इसी तरह विभिन्न देवी देवताओं कई चीज से जोड़ के माना जाता है। ऐसे में आपने कई बार देखा होगा कि पूजन में सुपारी को विशेष दर्जा देते हुए उसे विशिष्ट स्थान प्रदान किया जाता है। इसका कारण यह है कि अखंडित सुपारी जो होती है देवताओं का प्रतीक होती है। ऐसे में सुपारी से जुड़े अनेक उपाय हैं जो सामान्य व्यक्ति के लिए एक चमत्कार के समान होते हैं, जिन्हें कर कर सामान्य व्यक्ति भी एक विशिष्ट व्यक्ति बन सकता है। जानकारियों के अनुसार जहां सुपारी ज्यादातर खाने में इस्तेमाल करने वाले और पूजन में इस्तेमाल करने वाले होते हैं, वहीं इसके कई चमत्कारिक लाभ भी होते हैं। अखंडित सुपारी से कई तरह की समस्याओं से आप निजात पा सकते हैं। माना जाता है यदि आपको भी धन दौलत से जुड़ी कोई समस्या चल रही है तो सुपारी का उपाय आपको माला माल बना सकता है। इसके लिए आप अखंडित सुपारी जैसे ज्यादातर पूजन में काम आती ही है, गणेश जी से लेकर लक्ष्मी माता तक सभी की पूजन में सुपारी का प्रयोग होता है। इस उपाय के तहत पूर्णिमा के दिन माता लक्ष्मी को सुपारी भी चढ़ाई जाती है। वहीं यदि आपके काम में रुकावटें आ रही हैं और आप अपना काम बनाना चाहते हैं तो आपको गणेश चौथ के दिन गणेश जी को सुपारी और लौंग अर्पित करनी चाहिए। माना जाता है कि ऐसे में आपका कोई कार्य रुका हुआ है तो आपका वह कार्य शीघ्र ही पूरा होता है। धन की समस्या से आप निजात पाना चाहते हैं तो आप दिन भर में कभी भी घर के मंदिर में भगवान श्री गणेश के सामने पान के पत्ते पर अक्षत, सिंदूर और घी मिलाकर स्वास्तिक बनाएं। अब इस पर सुपारी रखकर कलावे से लपेट लें। कलावा का मतलब आप समझते होंगे, जो नाड़ा हम पूजन में यूज करते हैं उसे कलावा कहा जाता है। इसके बाद इसे गणेश जी को अर्पित करने के बाद वापस पुनः उठा लें इसे और धन वाले स्थान पर रख दें। ऐसा माना जाता है यदि आप ऐसा कर लेते हैं तो आपके पैसों की संबंधी जो तम, आपको तंगी चल रही है, समस्या चल रही है, वो शीघ्र ही सुलझ जाती है। आपके यहाँ धन के आगमन के रास्ते खुल जाते हैं। साथ ही धन लाभ के लिए एक अन्य उपाय आप ऐसे कर सकते हैं, एक रुमाल में आप रुमाल लाल रंग का भी ले सकते हैं, पीला रंग का भी ले सकते हैं। उसमें आप सुपारी रख लें, एक हल्दी की गठान रख लें और एक नारियल का गोला, जो गोला आता है बाजार में, नारियल का गोला, सूखा गोला, उसे बांध लें। इसके बाद उसे आप दो चार दिन में धूप दीप दिखाते रहें। ऐसा माना जाता है ऐसा करने से आपके घर में धन लाभ के योग बनने लगते हैं। शायद ये आप में से किसी को भी नहीं मालूम होगा कि जब हम अखंडित सुपारी की विधिवत पूजन करते हैं तो वह चमत्कारी हो जाती है। ऐसा कहा जाता है यदि कोई चमत्कारी सुपारी को हमेशा अपने पास रखता है तो उसे जीवन में कभी भी पैसों की तंगी नहीं रहती। और सुपारी मान्यता के अनुसार पूजा की सुपारी को जनेऊ चढ़ाकर जब पूजन की जाती है इसकी, तो यह अखंडित सुपारी गौरी गणेश का रूप बन जाती है। और इस सुपारी को यदि आप तिजोरी में रख लेते हैं तो घर में लक्ष्मी स्थायी रूप से निवास करने लगती है और इससे सौभाग्य आने लगता है। आज का दिन जो गणेश चौथ है, तिलकुट्टा चौथ, आज के दिन यदि आप ये छोटे-छोटे से कुछ उपाय कर लेते हैं तो बहुत ही अच्छा योग है ये। एक तरह से देखा जाए तो गणेश चौथ के दिन सुपारी के ये उपाय अपनाकर आप अपनी जिंदगी से बहुत सारी समस्याओं को दूर कर सकते हैं। जैसे पूजन में इस्तेमाल की गई सुपारी को तिजोरी में रखना भी लाभदायक होता है। सुपारी को धागे में लपेटें और अक्षत कुमकुम लगाकर पूजन करें। उसको बिना पूजन आप तिजोरी में ऐसे ही नहीं रख लें, उसकी पूजन अवश्य करना चाहिए। पूजा करके जो तिजोरी में रखी जाती सुपारी है उसका बहुत ही लाभ होता है। बहुत ऐसे, अ, उसके आपको चमत्कारिक फायदे देखने को मिलते हैं कि आपको खुद को एक वीक में ही, एक सप्ताह में ही समझ में आने लगेगा कि आपकी जिंदगी में कोई चमत्कारिक परिवर्तन अवश्य हुआ है। आपकी बातें लोग मानने लगते हैं। यदि आपको अचानक धन चाहिए, ऐसा लगता है कि जिंदगी में कुछ धन की कमी हो गई है, तो आप व्यापार की तरक्की के लिए भी सुपारी का कुछ उपाय कर सकते हैं। शनिवार की रात पीपल के पेड़ की पूजन करके सुपारी और इसके साथ एक रुपए का सिक्का रख दें। फिर अगले दिन उस पेड़ का पत्ता तोड़कर लाएं। जिस पेड़ के नीचे आपने सुपारी रखी थी उस पेड़ का पत्ता तोड़कर लाएं दूसरे दिन सुबह, और उस पर सुपारी रखें और इसे अपनी तिजोरी में रख दें। ऐसा कहा जाता है ऐसा करने से व्यापार में बढ़ोतरी होती है, व्यापार में तरक्की के अवसर खुलते हैं।
यदि विशेष परिस्थितियों को लेकर यह भी माना जाता है कि सुपारी को यदि सात बार अपने ऊपर से उतार कर हवन कुंड में डाल दिया जाए तो ऐसा करने से जो हमारे ऊपर किसी भी तरह की अला बला हो या नकारात्मक शक्ति हमारे ऊपर कुछ हो गई हो तो वह सब दूर हो जाती हैं। आप बहुत ही इन्हें देखेंगे तो बहुत सरल लगेंगे ये उपाय, लेकिन करेंगे आप तो उसके बहुत फायदे आपको दिखाई देंगे। जैसे पान के पत्ते पर आप सिंदूर में घी मिलाकर स्वास्तिक बनाएं और उस पत्ते पर कलावे से लपटी हुई सुपारी रखकर उसकी पूजन करें। यह आप चौथ के दिन, आज जो माही चौथ है उस पर कर सकते हैं। इस उपाय के संबंध में कहा जाता है यह घर में सफलता के द्वार खोलता है। यदि आपका परिवार का कोई सदस्य नौकरी के लिए बहुत प्रयासरत है, प्रयास कर रहा है और नहीं मिल पा रही है, या आपका बच्चा कोई बड़े एग्जाम में बैठने वाला है, उसको सफलता मिलने के आपको चांसेस कम दिख रहे हैं, तो आप यह उपाय करें। अब देखना जो भी कार्य के लिए आप कर रहे हैं उसमें अवश्य सफलता मिलेगी। ये भी माना जाता है कि यदि आपका कोई काम बनते बनते हर बार रह जाता है और आपको किसी कार्य में लगातार असफलता ही असफलता मिल रही है, तो ऐसे में आप उस कार्य को करने के लिए जब जाएं तो अपने पास एक लौंग और एक सुपारी रख लें। काम के समय लौंग को तो अपने मुंह में रख लें, आप चूसते रहें उसे, जबकि सुपारी को घर आने के बाद वापस गणेश जी की जो आपके यहाँ प्रतिमा या फोटो है उनके सामने रख दें। ऐसा कहा जाता है कि हंड्रेड परसेंट यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका जो रुका हुआ कार्य है उसमें अवश्य आपको सफलता मिलेगी, आपका वह कार्य पूर्ण हो जाएगा। यदि अब आप, आपके यहाँ कोई ऐसी कन्या है या वर है जिसकी विवाह नहीं हो पा रहा, विवाह होते होते रुक जाता है, हंड्रेड परसेंट लगता है आपको कि ये कार्य सिद्ध हो जाएगा, अब तो संबंध जम ही जाएगा और किसी कारण से एंड टाइम पर संबंध नहीं हो पाता, तो आप एक कार्य ये भी कर सकते हैं कि हल्दी, कुमकुम और चावल लगाकर सुपारी पर मौली लपेटें और इसे किसी भी गुरुवार के दिन, कोई भी गुरुवार को कर सकते हैं, लेकिन यदि आप शुक्ल पक्ष के गुरुवार के दिन करते हैं तो बहुत ही अच्छा रहेगा। विष्णु लक्ष्मी मंदिर में छिपा कर आ जाएं, ऐसी जगह के रख कर आएं जहां किसी को दिखाई ना दे। बाद में भले ही मंदिर में पुजारी उठा लें, लेकिन अपनी तरफ से आप कोशिश करें कि कोई ऐसी जगह छुपा कर आना है आपको। माना जाता है ऐसा करने से यदि आपके यहाँ अविवाहित बच्चे हैं और संबंध नहीं जम पा रहा, ज़्यादातर ये कन्याओं के मामले में तो ये हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है इस कार्य में। यदि आप ऐसा कर लेते हैं तो आपके यहाँ यदि बच्ची बिना ब्याही बैठी हुई है, संबंध नहीं जम पा रहा, तो अवश्य रिश्ता हो जाएगा। इसके बाद जब रिश्ता पक्का हो जाए तो सुपारी को शादी तक घर में लाकर रखें, आपने छुपा कर रखा है वहां मिल जाए वह सुपारी।
तो आप वापस ले आएं या पंडित जी से बात कर सकते हैं कि सुपारी को यहीं रखे रहने देना। यदि उनको मिल जाती है तो आप बात कर सकते हैं। और उसके बाद आप इसे किसी भी बहते पानी में, जलाशय में विसर्जित कर दें। यदि आप ऐसा करते हैं तो आप देखना आपके घर हर कार्य पूरे सफलता से होंगे। आप पर और आपके पूरे परिवार पर भोलेनाथ की कृपा बनी रहे, श्री गणेश की कृपा बनी रहे। ॐ नमः शिवाय।